तो वेल गाइस, कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और स्वागत है आप सभी का फिर से एक बहुत ही यूजफुल वीडियोस में। और इस वीडियो में दोस्तों हम सीखने वाले हैं कि फेसबुक एप्लीकेशन में अपना पेज डिलीट किस तरीके से किया जाता है। अगर दोस्तों आपने भी फेसबुक एप्लीकेशन में अपना पेज क्रिएट कर रखा है, अपना पेज वहां पर बना रखा है और आपको किसी भी रीज़न से, किसी भी कारण से उस पेज को हमेशा के लिए डिलीट करना है, तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को पूरा स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप फेसबुक एप्लीकेशन में अपना पेज हमेशा के लिए डिलीट कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, बिना देर की इस वीडियो को सबसे पहले यहाँ से कर लेते हैं स्टार्ट। तो देखो, अगर आप फेसबुक एप्लीकेशन में अपना पेज हमेशा के लिए डिलीट करना चाहते हो, हमेशा के लिए रिमूव करना चाहते हो, तो इसके लिए यहाँ पर आपको करना क्या है, बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है। बस इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखना, ठीक है। सबसे पहले यहाँ से आपको फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करना है एंड जैसे आप इस एप्लीकेशन को ओपन करोगे आपके सामने इस एप्लीकेशन का होम इंटरफेस आ जाएगा और जो भी आपका अकाउंट है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर जैसे आप इस एप्लीकेशन के होम इंटरफेस पर आओगे, उसके बाद यहाँ से दोस्तों आपको सबसे पहले स्विच करना है अपने Facebook Page के अंदर। उसके बाद दोस्तों मैं आप सभी को बताऊंगा कि किस तरीके से आप अपना अकाउंट डिलीट कर सकते हो। तो सबसे पहले स्विच करने के लिए आपको यहाँ पर करना क्या है, कॉर्नर के साइड में यहाँ पर आपको एक प्रोफाइल दिख रहा होगा, यहाँ पर क्लिक करना। एंड जैसे प्रोफाइल पर क्लिक करोगे आपके सामने मेन्यू का एक पेज आ जाएगा और यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। या फिर आप इस एरो पर क्लिक कर लेना, यहाँ पर आपको सारा का सारा पेज यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हम अपना पेज ओपन कर लेते हैं। एंड जैसे दोस्तों आप यहाँ से अपना पेज स्विच करके ओपन करोगे तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपको अपना पेज का होम इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ से दोस्तों आपको करना क्या है, कॉर्नर के साइड में यहाँ पर आपको एक प्रोफाइल का आइकन दिख रहा होगा, यहाँ पर क्लिक करना है। एंड जैसे आप इस प्रोफाइल वाले आइकन पर क्लिक करोगे आपके सामने एक नया इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ से नीचे स्क्रॉल डाउन करो, नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आपको क्या करना है, सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पर क्लिक करना है। एंड जैसे आप यहाँ पर सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऑप्शन खुल करके आ जाएंगे। फिर से आपको सेटिंग्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और जैसे आप यहाँ पर सेटिंग्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे अब आपके सामने सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का पूरा का पूरा पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको मल्टीपल ऑप्शन भी देखने को मिल जाएंगे। यहाँ से दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और जैसे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करते जाओगे उसके बाद यहाँ पर दोस्तों एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा एक्सेस एंड कंट्रोल का, ठीक है। ध्यान से देखना। अब जैसे यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर ये ऑप्शन आ चुका है। सिंपली आपको इस ऑप्शन पर एक बार टैप करना है एंड जैसे आप एक्सेस एंड कंट्रोल वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे पूरा का पूरा पेज आ जाएगा, ठीक है। यहाँ से आपको डीएक्टिवेशन और डिलीशन का ऑप्शन दिख रहा होगा, इसे आपको क्लिक करना है। अब जैसे आप इस पर क्लिक करोगे अब यहाँ से दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं। सबसे पहले तो आप यहाँ से अपने Facebook Page को डीएक्टिवेट कर सकते हो और यहाँ पर दोस्तों अगर आप permanent यहाँ से अपना Facebook Page Delete करना चाहते हो तो वो भी आप ईजिली यहाँ से कर सकते हो। सिंपली आपको सेकेंड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको नीचे में कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक करना है एंड जैसे कंटिन्यू पर क्लिक करोगे अब यहाँ पर आपको पेज डिलीशन का ऑप्शन दिख रहा होगा। यहाँ से एक रीज़न आपको देना है कि आप किस रीज़न से अपना Facebook Page यहाँ से डिलीट कर रहे हो, ठीक है। तो यहाँ से हम एक रीज़न सेलेक्ट कर लेते हैं एंड उसके बाद कुछ इस तरीके से प्राइवेसी और फेसबुक का एक पेज आ जाएगा, ठीक है। यहाँ से आपको फिर से कंटिन्यू पर क्लिक करना है। एंड जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करोगे, अब यहाँ पर आने के बाद दोस्तों एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है। मान लो कि अगर आपने अपने फेसबुक पेज में कोई इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ऐड कर रखा है तो सबसे पहले आप उसे डाउनलोड कर लेना। इसके लिए यहाँ पर आपको नीचे की साइड स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो डाउनलोड your information. And उसके बाद आपको नीचे में डाउनलोड इन्फो पर क्लिक करके ईजिली आप इसे डाउनलोड कर सकते हो। एंड यहाँ से दोस्तों आपको क्या करना है, डाउनलोड करने के बाद आपको नीचे में कंटिन्यू पर क्लिक करना है। कंटिन्यू पर जैसे क्लिक करोगे यहाँ पर दोस्तों आपको अपना फेसबुक अकाउंट देखने को मिल जाएगा। मान लो कि दोस्तों अगर आपने फेसबुक अकाउंट के जरिए अपने फेसबुक पेज बना रखा है तो वो अकाउंट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। जैसे कि दोस्तों देख सकते हो ऊपर की साइड मेरा अकाउंट आ चुका है। अब यहाँ से आपको अपने अकाउंट का पासवर्ड डालना है, ठीक है। जैसे आप अपना अकाउंट का पासवर्ड डाल के कंटिन्यू पर क्लिक करोगे आपके सामने नेक्स्ट पेज आ जाएगा। एंड आपके सामने कुछ इस तरीके से आपके सामने एक नया इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ से दोस्तों आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है और जैसे कंटिन्यू पर क्लिक करोगे अब आपके सामने नेक्स्ट पेज आ जाएगा, डिलीट this page करके, ठीक है। अब यहाँ से आपको क्या करना है, नीचे की साइड में आपको सारा का सारा टर्म्स कंडीशन देखने को मिल जाएगा, तो आप इसे ज़रूर से रीड कर लेना। यहाँ पर आपको साफ साफ लिखा हुआ दिख जाएगा, यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो। यहाँ से आपको क्या करना है, you can reactive with thirty days by login, यानी कि दोस्तों आपको अपने अकाउंट को तीस दिन के लिए यहाँ पर दोबारा से लॉगिन नहीं करना है, ठीक है। अगर आप अपना पेज यहाँ से डिलीट कर रहे हो तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। थर्टी डेज़ के अंदर आपको अपना यहाँ पर कोई भी एक्टिविटी नहीं दिखाना है, दोबारा से आपको अपना अकाउंट यहाँ पर लॉगिन नहीं करना है, अपना पेज यहाँ से दोबारा यहाँ पर लॉगिन नहीं करना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर डिलीट पेज पर क्लिक करना है एंड सारा काम कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। Facebook Page जो पूरी तरीके से यहाँ पर आपका जो डिलीट हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से दोस्तों आप Facebook Page को यहाँ से हमेशा के लिए डिलीट कर सकते हो। उम्मीद है दोस्तों आप लोग ये सारी बात समझ में आ गई होगी एंड उम्मीद करते हैं आप सीख चुके होंगे कि फेसबुक एप्लीकेशन में अपना पेज हमेशा के लिए डिलीट कैसे किया जाता है। वीडियो यूजफुल लगे तो लाइक ज़रूर से करना, साथ ही साथ दोस्तों चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके साथ में गाइस बेल आइकन को प्रेस करके ऑल के नोटिफिकेशन पर ज़रूर से सेट कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आप सभी को इसी तरह के यूजफुल वीडियोस मिलते रहेंगे। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं कुछ ऐसे ही यूजफुल वीडियोस के साथ। तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।